नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल एंड गुड मॉर्निंग बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने प्यारे YouTube channel together with maths by engineer VIKASH SINGH पे। बच्चों, पिछले क्लासेस में हम लोगों ने एक रिप्रेजेंटेशन देखा था जहाँ पे हम लोगों ने देखा था कि एक एयर सॉरी एक Real numbers को किस तरह से किसी नंबर लाइन पे सक्सेसिव मैग्निफिकेशन के थ्रू हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। और जहां आप लोगों ने देखा था बच्चों, जो अप्रोच हम लोग पिछले क्लासेस में फॉलो किए थे उसका अप्रोच का नाम क्या था, सक्सेसिव मैग्निफिकेशन, जिस मेथड का इस्तेमाल डेसिमल एक्सपेंशन वाले Real numbers को रिप्रेजेंट करने के लिए किया जाता है ऑन द नंबर लाइन, ठीक है। तो वो चीज़ आप लोगों को आई होप आप अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो आज बच्चों एक और रिप्रेजेंटेशन हम सीखेंगे, और ये भी क्या है बच्चों, ये भी एक Real numbers का रिप्रेजेंटेशन है on the number line, but इसका टेक्निक थोड़ा सा डिफरेंट है। तो एक चीज़ मैं आपको थोड़ा सा फील करवा देता हूँ, कोई चीज़ आप थोड़ा ध्यान देना, जो हम लोगों ने अभी तक किया है उस चीज़ को थोड़ा सा रिमेंबर करना ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो। देखिए, हम लोगों ने सबसे पहले रिप्रेजेंटेशन वाले क्लास में पढ़ा था root two, root three, root five, root six, इन टाइप के इरेशनल नंबर्स को रिप्रेजेंट करना, ठीक है। जहां मैंने जो तरीका आपको बताया था याद होगा, है ना, बेस और परपेंडिकुलर वाला केस, ठीक है। तो ये प्रोसेस आप ध्यान में रखिए, इससे आप इरेशनल नंबर को रिप्रेजेंट कर सकते हो ऑन द नंबर लाइन। फिर दूसरा बच्चों हम लोगों ने मेथड पढ़ा था, सेकंड मेथड क्या था हमारा कि real numbers which are in the form of decimal expansion, वैसे Real numbers जो डेसिमल एक्सपेंशन के फॉर्म में हो, जैसे एग्जांपल के तौर पे 2.625 है ना, 9.327, 8.35, 35 के ऊपर रिकरिंग, इस टाइप के रियल वैल्यूज़ को बच्चों हम लोगों ने रिप्रेजेंट करना सीखा था एक प्रोसेस से, जिस प्रोसेस को हम लोग बोलते थे क्या, सक्सेसिव मैग्निफिकेशन, ठीक है। तो सक्सेसिव मैग्निफिकेशन के थ्रू भी हम लोगों ने बच्चों रिप्रेजेंट करना सीखा अपने Real numbers को, ठीक है। उसी तरह से बच्चों आज जो हम सीखने वाले हैं उस चीज़ को आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो आज हमारे पास जो Real numbers होंगे वो Real numbers इस टाइप के होंगे कि वो रूट के अंदर तो दिखाई देगा, ठीक है, रूट के अंदर दिखाई देगा। ये x क्या होगा बच्चों, ये x कोई Real number होगा, ठीक है। मतलब ये x एक ऐसा वैल्यू होगा जो कि कहीं ना कहीं आप बोल सकते हो डेसिमल एक्सपेंशन के फॉर्म में दिखाई देगा रूट के अंदर। मतलब एग्जाम्पल पे बात करूं मैं अगर, तो रूट अंडर, जैसे यहाँ एग्जाम्पल में दिया गया है मैंने रूट अंडर 3.5, Root under 9.5, root under 10.3। आप देख सकते हो ये सब भी एक प्रकार के Real नंबर्स है, लेकिन इसमें डिफरेंस क्या है इन केसेस, केसेस के हिसाब से ध्यान दीजिएगा। ये सारे एग्जैक्टली इरेशनल नंबर्स थे, बट इरेशनल नंबर जिसका हम रिप्रेजेंटेशन कर रहे थे, अंदर में आप देख सकते हो एक सिंगल डिजिट में आपको दिख रहा है, वो डेसिमल एक्सपेंशन के फॉर्म में नहीं है। बट यहाँ पे इरेशनल नंबर्स तो हैं, लेकिन अंदर में अगर मैं बात करूँ बच्चों तो अंदर में आपको ये चीज़ डेसिमल एक्सपेंशन के फॉर्म में दिखाई दे रहा है। तो इस चीज़ को रिप्रेजेंट करने का तरीका हम लोग सीखेंगे आज के लेक्चर में, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, यही तीन रिप्रेजेंटेशन हमें नाइन्थ क्लास में यहाँ पढ़ना है, जहाँ पहले हम लोगों ने इसके बारे में डिस्कस किया था, सेकेंड रिप्रेजेंटेशन सक्सेसिव मैग्निफिकेशन था, और थर्ड रिप्रेजेंटेशन आज बाबू हम लोग आज सीखेंगे। इसमें देखेंगे हम लोग कि किस तरह से इस कंस्ट्रक्शन को किया जाता है, ठीक है, क्या प्रोसेस है इस टाइप के Real नंबर्स को नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करने का, वो प्रोसेस सीखेंगे और साथ-साथ उस चीज़ का मैं रिजल्ट भी प्रूव करके बताऊंगा कि ये चीज़ हम लोगों ने क्यों लिया, ठीक है। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। और ध्यान दीजिए, पहला क्वेश्चन जो यहाँ मैंने लिखा है रिप्रेजेंट करने के लिए, उसके लिए हम क्या स्टेप फॉलो करेंगे ध्यान दीजिएगा। देखिए सबसे पहले दिख रहा है represent root under 3.5 on the number line. बोला गया नंबर लाइन पे रूट अंडर 3.5 को रिप्रेजेंट करना है। तो देखिए बच्चों सबसे पहला काम हमें क्या करना है, ठीक है। सबसे पहला काम, मैं स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन भी लिख रहा हूँ, ठीक है, ताकि कर करके आपको दिखाऊंगा, ताकि आप एग्जैक्टली क्लियर हो पाए कि हमारा काम कैसे होगा। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे बच्चों, ध्यान दीजिएगा, draw a line segment of length 3.5 centimetre, ठीक है। चाहे ऐसे कर सकते हैं, draw a line segment, A O, ठीक है, नाम क्या दे दिया मैंने लाइन सेगमेंट का बच्चों, ए ओ, है ना। तो draw a line segment of length A O, ठीक है, of, uh, sorry, draw a line segment A O of length 3.5 centimetre, मतलब रूट के अंदर जो वैल्यू आपको बच्चों दिखाई दे रहा है उतना ही सेंटीमीटर आपको क्या करना है बच्चों, सेंटीमीटर स्केल से मेजर करके ड्रॉ कर लेना है। मतलब हम सबसे पहले क्या करेंगे, अपना सेंटीमीटर स्केल उठाएंगे और सेंटीमीटर स्केल उठाने के बाद ये हम लोगों ने बच्चों ए ओ नाम का एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ कर दिया जिसका लेंथ कितना है 3.5 सेंटीमीटर। मतलब रूट के अंदर जो वैल्यू दिखाई दे रहा है सेम वही वैल्यू उतना ही हमें सेंटीमीटर स्केल से क्या करना है, मेजर कर लेना है एक लाइन सेगमेंट, ठीक है। चलिए अब क्या करना है बच्चों, ध्यान देना। अब इस ए ओ को जो हम लोगों ने 3.5 सेंटीमीटर का लेंथ लिया है, इस ए ओ को आपको क्या करना है बच्चों, एक सेंटीमीटर बढ़ा देना है। कितना सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर। मैंने इसका नाम रख दिया बी, और ये कितना है बच्चों, तो ये है हमारा एक सेंटीमीटर, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सेकेंड काम, दूसरा step, we extend AO up to 1 centimetre, ठीक है, so that we get A B, ठीक है। हमने क्या किया बच्चों, इस ए ओ को हम लोगों ने 1 सेंटीमीटर क्या कर दिया, प्रोड्यूस कर दिया, एक्सटेंड कर दिया। हमेशा यही काम करना है, जितना दिया गया रहेगा उतना सेंटीमीटर का आप लोगों को क्या करना है, 1 सेंटीमीटर स्केल से उतना डायमेंशन आपको ले लेना है, मेजरमेंट ले लेना है, और 1 सेंटीमीटर अपना मन से क्या करना है बच्चों, प्रोड्यूस कर देना है, जैसे हम लोगों ने यहाँ पे किया है, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, अब हमारा जो नया लाइन सेगमेंट आपको दिखाई दे रहा है वो नया लाइन सेगमेंट कौन सा है बच्चों, ए बी नाम का, ठीक है। अब इस ए बी नाम के लाइन सेगमेंट का आपको ढूंढना है परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, या बोल सकते हो इस ए बी नाम के लाइन सेगमेंट का आपको ड्रॉ करना है परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। तो नाइन्थ क्लास में हम लोग परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करने का बात कर रहे हैं, तो ये चीज़ें आप लोगों ने बचपन में भी सीखा हुआ है, कंस्ट्रक्शन पढ़ा हुआ था, वहाँ पे आप लोगों को परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करने के लिए सिखाया गया होगा। तो अगर मैं ए बी नाम के लाइन सेगमेंट का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करने के लिए बोलूँ तो कैसे ड्रॉ होता है बच्चों, ध्यान दीजिएगा। आपको क्या करना, अपना कंपास उठाना है, कंपास का जो नुकीला वाला पॉइंट होता है उसको यहाँ रखना है और पेंसिल के को आधा से ज़्यादा फैलाना है। मतलब ये जिस जगह हम लोग कंपास का नुकीला वाला पॉइंट रखते हैं वो में हमारे लिए सेंटर कहलाता है, और जितना आप पेंसिल को फैलाते हो इस तरह से वो कहलाता है उसका आर्क, ठीक है। चलिए, तो ऐसे मान लो मैंने आधा से ज़्यादा आर्क लिया और आधा से ज़्यादा आर्क लेने के बाद हम एक बार ऊपर कट करेंगे और एक बार नीचे कट करेंगे, ठीक है। अब आपको वो आर्क बंद खोल नहीं करना है, ठीक है। जितना था इधर जितना लिया था हम लोग आधा से ज़्यादा काट दिया ऊपर नीचे। अब उसको आपको क्या करना है, अब उस पॉइंटेड पार्ट को आपको बी नाम के पॉइंट पे रखना है, फिर से एक बार इधर कट करना और एक बार इधर कट करना है। जैसे आप ऐसे कट करते हो तो इन दोनों को पास करता हुआ हम क्या करेंगे बच्चों, एक लाइन ड्रॉ करेंगे, लाइन सेगमेंट, मतलब एक लाइन ड्रॉ करेंगे, जो लाइन कहलाएगा हमारा इस ए बी का क्या, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, ठीक है। इसका नाम मैं रख देता हूँ सी, ठीक है। तो ये बच्चों हमारा ड्रॉ हो गया क्या, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। तो हम क्या करेंगे थर्ड स्टेप में, we draw the perpendicular bisector of A B which intersects A B at C, ठीक है। हम लोगों ने ए बी नाम के लाइन सेगमेंट का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ किया, जो कि इस ए बी नाम के लाइन सेगमेंट को कहाँ इंटरसेक्ट किया, सी नाम के पॉइंट पे, ठीक है। अब देखिए बच्चों, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का मतलब क्या होता है कि ये जो लाइन लाइन है आपको, ये परपेंडिकुलर होगा इस ए बी नाम के लाइन सेगमेंट का, और जिस जगह ये इंटरसेक्ट किया होगा ये वैसा पॉइंट है जो इस ए बी नाम के लाइन सेगमेंट को दो इक्वल पार्ट में बांट दिया होगा। बाइसेक्ट करने का मतलब क्या आता है, बाइसेक्ट मतलब दो इक्वल पार्ट में बांटना, मतलब ये ए सी और ये सी बी का लेंथ बच्चों क्या होगा, आपस में इक्वल होगा। तो क्या मैं ये बोल सकता हूँ कि जब ये यहाँ से यहाँ और ये यहाँ से यहाँ इक्वल है तो थोड़ी देर के लिए मैं इसको सेंटर मान लेता हूँ, ठीक है, और कंपास का पॉइंटेड वाला पार्ट यहाँ रखता हूँ और कंपास का पेंसिल यहाँ रखता हूँ, और यहाँ से हम क्या करते हैं बच्चों, एक सेमी सर्कल ड्रॉ कर लेते हैं जो कि इस तरह से ड्रॉ होगा, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करने के करने के बाद देखा कि ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ए बी नाम के लाइन सेगमेंट को सी नाम के पॉइंट पे कट कर रहा है, तो इस सी नाम के पॉइंट को मैंने क्या मान लिया, सेंटर माना, और कंपास को यहाँ तक मैंने खोला, मतलब हमारा ये रेडियस हो गया, तो ये सेंटर, ये रेडियस और ये हमारा बन गया सेमी सर्कल। देखिए बच्चों, कंपास से बनता क्या है, आर्क बनता और arc is a part of circle. तो इसीलिए याद रखिएगा, जिस जगह कंपास को हम रख देते हैं वो हमारा सेंटर बन जाता है, क्योंकि अगर वहाँ से ड्रॉ होगा तो कोई आर्क ही ड्रॉ होगा और वो arc part of the circle है। That's why जिस जगह हम रखते हैं उसको हम बोलते हैं सेंटर, और जितना हम कंपास को खोलते हैं वो हमारा रेडियस कहलाता है। ध्यान से देखना, अगर ये कंपास मैंने यहाँ पॉइंटेड पार्ट रखा और ये मैंने आर्क खोला तो आप समझ सकते हो ये अगर सेमी सर्कल बना रहा है, पार्ट ऑफ द सर्कल बन रहा है, तो ये एक रेडियस का काम कर रहा है ना, that's why हम लोग ऐसा बोलते हैं। तो याद रखिएगा, चौथा पार्ट में मैंने क्या लिखा स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन में, taking C as a centre. अब आपको मैं क्लियर कर दूं, जिस जगह हम पॉइंटेड पार्ट को रखते हैं उसको हमेशा क्या बोलते हैं, सेंटर बोलते हैं। इस चीज़ को याद रखिएगा, ठीक है ना। तो taking C as a centre and A C as a radius, ठीक है। और ए सी को क्या मान रहे हैं बच्चों, हम लोग रेडियस मान रहे हैं। We draw a semi circle, हम क्या करते हैं बच्चों, एक सेमी सर्कल ड्रॉ करते हैं, ठीक है ना। तो हम लोगों ने सी को सेंटर मानते हुए और ए सी को रेडियस मानते हुए एक सेमी सर्कल ड्रॉ कर दिया जो आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, ठीक है। चलिए, यहाँ तक का काम, यहाँ तक का प्रोसेस आपको समझ में आ गया होगा। अब क्या करेंगे बच्चों, ध्यान दीजिए। अभी आपको ओ नाम का पॉइंट दिखाई दे रहा है ना, ठीक है। इस ओ नाम के पॉइंट पे आपको क्या करना है बच्चों, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है, मतलब एक 90 डिग्री ड्रॉ करना है, ठीक है। तो सीधी सी बात है, इस ओ नाम के पॉइंट पर अगर आपको परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है तो उसके लिए भी मेथड आपको पता होगा। कंपास यहाँ रखेंगे और इसको रेडियस मानेंगे, ठीक है, और यहाँ से 180 डिग्री बना देंगे, ठीक है। Taking O as a centre and O B as a radius we draw an semi circle, ठीक है, चाहे we draw an arc of 180 degree. अब क्या करेंगे, अब अपना मन से जितना हो सके आर्क ले लेना और उतना ही यहाँ से यहाँ बच्चों क्या करना, जितना रेडियस लिए थे ना, जैसे मान लो ये मैंने रेडियस लिया और इधर 180 डिग्री बनाया, तो अब इसको बंद मत करना, ठीक है, उस पॉइंटेड पार्ट को यहाँ रखना और रखने के बाद पेंसिल से यहाँ कट करना, ठीक है।
फिर पॉइंटेड पार्ट को यहाँ रखना, फिर पेंसिल से बच्चों यहाँ कट करना, ठीक है। फिर पॉइंटेड पार्ट को यहाँ रखना, पेंसिल से ऐसे कट करना, फिर पॉइंटेड पार्ट यहाँ रखना, पेंसिल से ऐसे कट करना। आप देखोगे कि एग्जैक्टली ये आपका बन गया क्या बच्चों, ये आपका 90 डिग्री का एंगल बन गया, ठीक है ना। इसको हम लोग बोलते हैं परपेंडिकुलर ड्रॉ करना, ठीक है, 90 डिग्री ड्रॉ करना। तो ये प्रोसेस को ध्यान में रखिएगा। तो हम लोगों ने क्या किया, टेकिंग ओ एज अ, चाहे हटाओ उतना मत लिखो, डायरेक्ट लिख दो, we draw, we draw a perpendicular at point O. हम लोगों ने पॉइंट ओ पे क्या ड्रॉ किया बच्चों, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, ठीक है। चलिए ओ पॉइंट पे जब हम लोगों ने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया बच्चों, विच, ठीक है, which cuts the semi circular arc at point D, जो कि क्या करता है, इस सेमी सर्कुलर पॉइंट को डी नाम के पॉइंट पे क्या करता है, कट करता है, ठीक है। अब ध्यान से देखना बच्चों, डी नाम के पॉइंट पे जैसे ही ये कट किया, चीज़ को अब समझना, यही जो ओ डी है ना हमारा, यही हमारा रिप्रेजेंट करता है बच्चों क्या, यही रिप्रेजेंट करता है हमारा root point, root under three point five को। ये जो डिस्टेंस है ना ओ डी, यही बता रहा है कि यही डिस्टेंस हमारा क्या है, रूट अंडर 3.5। तो अब रूट अंडर 3.5 को रिप्रेजेंट करना है नंबर लाइन पे। ध्यान दीजिएगा बच्चों, ये हमारा आप समझ लो स्केल का जीरो हो गया, ये स्केल का बच्चों क्या हो गया, वन हो गया। ध्यान देना, ये स्केल का क्या हो जाएगा, वन। अब हम इसको थोड़ा सा एक्सटेंड करेंगे, ठीक है, थोड़ा सा एक्सटेंड कर देंगे और स्केलिंग के हिसाब से इसको हम टू, इसको हम थ्री, इसको हम फोर, फाइव, सिक्स ऐसे करके बढ़ा देंगे, ठीक है। मतलब समझ लेना ये हमारा स्केल है नंबर लाइन का और इसी पे हमारा रूट अंडर 3.5 रिप्रेजेंट होगा। तो ये हमारा स्केल का बच्चों क्या है, ज़ीरो, ठीक है, ओ को समझ लो ज़ीरो, और ये हम एक सेंटीमीटर लिए थे इसीलिए, तो ये हमारा मान लो एक सेंटीमीटर, ये दो सेंटीमीटर, ये तीन, ये चार, ये पाँच, ये छः, ठीक है। तो रूट अंडर 3.5 रिप्रेजेंट करना है बच्चों, तो याद रखिएगा यहाँ पे रूट अंडर 3.5 सेंटीमीटर हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे तो वो कैसे होगा, ध्यान दीजिए। मैंने क्या बताया कि यही ओ डी हमारा क्या है, रूट अंडर 3.5 है, ठीक है। देखिएगा अगर ये ओ डी हमारा रूट अंडर 3.5 है तो इसको हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, ध्यान दीजिए। मैं ओ को सेंटर मानूंगा और डी को क्या मानूंगा, रेडियस, और यहाँ से एक आर्क नीचे गिराऊंगा, ठीक है। यहाँ से एक आर्क नीचे गिराने का मतलब क्या है बच्चों, तो यहाँ से एक आर्क नीचे गिराने का मतलब है कि वो आर्क कहीं ना कहीं इस नंबर लाइन को कट करेगा और जिस जगह कट करेगा वही हमारा रूट अंडर 3.5 होगा। तो आप खुद समझ सकते हो रूट अंडर फोर का वैल्यू होता है टू, ठीक है। तो रूट अंडर थ्री पॉइंट फाइव का वैल्यू बच्चों क्या होगा, इसका वैल्यू कहीं ना कहीं टू से थोड़ा सा कम होगा। तो मतलब आप जब यहाँ से सेंटर मानोगे और जो डॉटेड पॉइंट होता है आपका कंपास का यहाँ रखोगे और पेंसिल को यहाँ रखोगे, जब आर्क ड्रॉ करोगे बच्चों, जब गिराओगे ना इस चीज़ को ध्यान से देखना, आपका वैल्यू कहीं ना कहीं टू से जस्ट बगल में आकर गिरेगा। और इस पॉइंट को मैं ई मान लेता हूँ, यही ई हमारा क्या है, रूट अंडर थ्री पॉइंट फाइव, जिसको हम लोग रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा हम इसको कैसे लिखेंगे लास्ट में, छठा नंबर पॉइंट, ठीक है। Taking O as a centre and O D as a radius, we draw an arc which cuts the extended line at point E, which represents root under 3.5, ठीक है। हम लोगों ने O को सेंटर माना और OD को रेडियस माना और यहाँ से एक आर्क ड्रॉ किया, और ये आर्क बच्चों जिस जगह पे एक्सटेंडेड लाइन को कट कर रहा है उस पॉइंट को हम लोगों ने क्या बोला बच्चों, ई, और वही ई नाम का पॉइंट क्या रिप्रेजेंट कर रहा होगा हमारा रूट अंडर थ्री पॉइंट फाइव को, और यही बच्चों हमारा रिप्रेजेंटेशन है रूट अंडर थ्री पॉइंट फाइव का। तो ये स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन मैंने लिखा है, ये मैंने कंस्ट्रक्शन करके दिखाया है, ठीक है। अब मैं एग्जैक्टली आपको प्रूव करके बताता हूँ बच्चों कि यही हमारा रूट अंडर थ्री पॉइंट फाइव क्यों हुआ, ठीक है ना। यही चीज़ ओडी ही हमारा रूट अंडर थ्री पॉइंट फाइव क्यों हुआ, मैं आपको प्रूव करके दिखाऊंगा अभी जस्ट थोड़ी देर बाद। पहले आप इस चीज़ को लिख लीजिए। चलिए बच्चों बात करते हैं, अब इस चीज़ का प्रूफ देखते हैं कि कैसे यही चीज़ हमारा रूट अंडर थ्री पॉइंट फाइव हुआ है ना। चलिए सिंपल सा आपको एक लॉजिक समझाता हूँ, यहाँ प्रूफ करने का एक तरीका बताता हूँ, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। जैसे कि मैं मान लेता हूँ, ठीक है, कि रिप्रेजेंट हमें करना था root under three point five on the number line, ठीक है। तो ये रूट अंडर थ्री पॉइंट फाइव, थ्री पॉइंट फाइव जगह कुछ भी हो सकता था। तो हम मान लेते हैं बच्चों यहाँ पे क्या हमारा ये रूट अंडर एक्स, ठीक है। तो रिप्रेजेंट हमें करना है किसको बच्चों, रूट अंडर एक्स को ऑन द नंबर लाइन, ठीक है, and prove it, and prove the, बोल सकते हो कंस्ट्रक्शन, ठीक है। इस कंस्ट्रक्शन को हमको क्या करना है बच्चों, प्रूव करना है, ठीक है। मतलब ये रूट अंडर थ्री पॉइंट फाइव था, इस चीज़ को हमको बताना है कि यही कैसे रूट अंडर थ्री पॉइंट फाइव हुआ, तो वही चीज़ मैं आपको प्रूव करके दिखा रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। तो जब रिप्रेजेंट करना होता रूट अंडर समथिंग कुछ भी ऑन द नंबर लाइन और प्रूव करना इस कंस्ट्रक्शन को, ध्यान दीजिएगा, रूट अंडर समथिंग कुछ हो, जो भी एक्स होता था उस x के जगह पे जो भी कुछ होता था उतना ही सेंटीमीटर का हम लाइन लेते थे। तो मान लो ये जो हम लोगों ने ए ओ लिया हुआ था शुरू में, यही हमारा क्या है बच्चों, तो यही हमारा x सेंटीमीटर हो जाएगा। ठीक है, जो भी यहाँ होगा उस चीज़ को आप सेंटीमीटर स्केल से ले, ले लोगे और उसी चीज़ को मेजरमेंट कर लोगे। तो सीधी सी बात है, यही हमारा मान लो एक्स सेंटीमीटर जो था यहाँ, उसी चीज़ को मैंने एक्स सेंटीमीटर मान लिया। ठीक है, अब हम लोगों ने एक सेंटीमीटर क्या किया था बच्चों, प्रोड्यूस किया था। तो आप देख सकते हो ये हमारा एक सेंटीमीटर हम लोगों ने प्रोड्यूस किया। और इस कंस्ट्रक्शन के बेसिस में मैं ये बोल रहा हूँ कि ये जो भैया है, है ना, ये वाला, यही चीज़ हमारा क्या है, मतलब हमें प्रूव यही करना है कि टू प्रूव ओ डी बराबर ही रूट एक्स होगा, ये हमें प्रूव करना है। ठीक है, तो ये ओ डी बराबर रूट एक्स होगा, यही प्रूव करना है, तभी तो ये बोल रहे हैं ई पॉइंट हमारा रूट एक्स। तो कैसे प्रूव होगा ध्यान दीजिएगा। देखिए बच्चों, अगर यहाँ से यहाँ ये ओ बी हमारा रेडियस है तो क्या मैं ये बोल सकता हूँ कि ये ओ डी भी हमारा रेडियस होगा? ठीक, चीज़ को समझिएगा। तो यहाँ पे मैंने प्रूफ करना शुरू किया है, थोड़ा ध्यान दीजिए आप। मैं क्या कर लेता हूँ, लेट ए ओ बराबर कितना, एक्स। जब ए ओ बराबर बच्चों एक्स माना है एंड ओ बी बराबर वन, ठीक है, ओ बी बराबर क्या है, वन है, ये एक्स सेंटीमीटर है, ये वन सेंटीमीटर है। ठीक है, तो मैं ये बोल सकता हूँ बच्चों देयरफॉर ए बी बराबर क्या हो जाएगा, तो ए बी बराबर हो जाएगा एक्स प्लस वन। ठीक है, ए बी बराबर क्या हो जाएगा, ये पूरा एक्स प्लस वन सेंटीमीटर। ठीक, अब चीज़ को समझिएगा, प्रोसेस वाइज ही चल रहे हैं। पहले हम लोगों ने इसको जो माना था वो माना, एक सेंटीमीटर प्रोड्यूस किया, फिर हम लोगों ने एक नया लाइन सेगमेंट मिला था ए बी नाम का, वही ए बी नाम के लाइन सेगमेंट को हम लोगों ने लिख दिया। अब इस ए बी नाम का आपने क्या किया था बच्चों, लाइन सेगमेंट का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर लिया था और आपने बताया था कि ये हमारा रेडियस है। तो अगर बच्चों परपेंडिकुलर बाइसेक्टर जब हम ड्रॉ किए तो हम क्या बोल सकते हैं, सो ए सी बराबर सी बी होगा। तब ये ए सी बराबर क्या होगा, सी बी होगा। और अगर ए सी बराबर सी बी होगा तो ये क्या हुआ बच्चों, रेडियस हुआ। दोनों क्या होगा, पूरे का आधा होगा, मतलब पूरा कितना था, x plus one by two. ठीक है, तो ये ए सी और ये सी बी दोनों क्या होगा, एक्स प्लस वन सेंटीमीटर। तो बच्चों ये भी तो हम बोल सकते हैं, ठीक है, ये भी तो हम बोल सकते हैं जब ए सी बराबर सी बी है तो सी डी भी तो एक्स प्लस वन सेंटीमीटर होगा। तो मैं चलिए यहाँ पे तीनों लिख देता हूँ, this implies that A C is equal to C B is equal to C D is equal to x plus one by two. C D भी तो रेडियस ही है ना, अरे ये भी रेडियस है, ये भी रेडियस है, ये भी रेडियस है। ठीक है, तो मतलब रेडियस कितना हो गया, x plus one by two centimetre. अब चलिए हमें पता चल गया कि ये कितना है, हमें पता चल गया सी बी कितना है, लेकिन हमें पता करना है ओ डी। और हम देख रहे हैं बच्चों कि ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है और इस राइट एंगल ट्रायंगल का ये पता है, हमें ये पता नहीं है और ये निकालना है। ठीक है, तो ये हम पता कर सकते हैं कैसे।
ये पूरा आपको पता है और ये सब्ट्रैक्ट कर दोगे तो ये निकल जाएगा। मतलब दिस देयरफॉर हम बोल सकते हैं C O is equal to कितना हो जाएगा, C B minus O B. तो सी बी कितना है बच्चों, x plus one by two minus O B कितना है वन, सब्ट्रैक्ट कर लो LCM two, x plus one minus two, it means x minus one by two centimetre, ये हमारा हो जाएगा सी ओ। ठीक, हमारा सी ओ निकल गया बच्चों, हमारा सी डी भी निकल गया। तो बताओ राइट एंगल ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम लगा करके आप ओ डी निकाल सकते हो। तो देखिए बच्चों हम वही काम करने वाले हैं, क्या, in right triangle D O C, इस डी ओ सी नाम के राइट एंगल ट्रायंगल को ध्यान से दो, बाय पाइथागोरस थ्योरम क्या होगा, सी डी का whole square is equal to C O का whole square plus O D का होल स्क्वायर। जहाँ ये सी डी कितना है बच्चों, तो सी डी है देख सकते हो आप x plus one by two का, ठीक है, होल स्क्वायर। सी ओ कितना है बच्चों, तो सी ओ है हमारा x minus one by two का होल स्क्वायर, और ये ओ डी हमें पता नहीं है तो इसको मैं ओ डी स्क्वायर ही छोड़ देता हूँ। ठीक है, चलिए इसको हम इधर लेकर के आते हैं। तो ये कितना हो गया, x plus one by two का whole square minus x minus one by two का होल स्क्वायर बराबर ओ डी का होल स्क्वायर। ठीक है, ये बच्चों ए स्क्वायर, ये माइनस बी स्क्वायर, तो A square minus B square आपको पता है क्या होता है, A plus B into A minus B. तो इसको मैं लिख सकता हूँ x plus one by two plus x minus one by two A plus B into A minus B, x plus one by two minus x minus one by two, ठीक है, ये हो जाएगा बच्चों कितना, ओ डी का होल स्क्वायर। ठीक है, चलो अगर आप समझ रहे हो तो ये कितना हो जाएगा एलसीएम टू, तो ये कितना हो जाएगा बच्चों x plus one plus x minus one मतलब टू एक्स, ठीक है, minus one plus one cut जाएगा तो ये हो जाएगा टू एक्स बाई टू, और यहाँ कितना हो जाएगा बच्चों, ये एलसीएम टू लोगे तो x plus one minus x plus one, तो एक्स एक्स कट जाएगा तो ये हो जाएगा two upon two is equal to O D का होल स्क्वायर, ये आएगा, आप चेक करके देख लेना। ठीक है, देखिए उसके बाद अब क्या है, ये टू और टू कैंसिल आउट हो गया, ये टू से टू कैंसिल आउट हो गया, तो ये क्या बचा बच्चों, यहाँ ध्यान दीजिएगा, यहाँ हमारे पास बचा x बराबर ओ डी का होल स्क्वायर, तो हम बोल सकते हैं ओ डी बराबर क्या होगा, रूट अंडर एक्स। और ध्यान से देखिए यही ओ डी हम लोगों ने रूट एक्स प्रूव करना था, तो ये डी हम लोग रूट अंडर एक्स प्रूव कर दिए, तो आपको यह एग्जैक्टली समझ में आ रहा होगा यही हमारा वो रूट एक्स है जिसको हम प्रूव करना चाह रहे थे। तो यही प्रूफ के बेसिस पे आप एग्जैक्टली समझ सकते हो किस स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन को हम लोग कैसे फॉलो किए। ठीक है, क्यों मैंने इसी को रूट अंडर थ्री पॉइंट फाइव बोला है, अगर इसी को हम लोगों ने रिप्रेजेंट किया है, ये रीज़न है आपके सामने, ये इसका प्रूफ है। ठीक है, तो आई होप आपको ये चीज़ एग्जैक्टली अच्छे से समझ में आ गया होगा और ये रिप्रेजेंटेशन भी आपका क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो बच्चों हमारा ये रिप्रेजेंटेशन वाला पार्ट आज पूरी तरह से क्लियर हो गया है, ख़त्म हो चुका है। नेक्स्ट क्लास में बच्चों हम लोग रैशनल Real numbers के ऊपर बोल सकते हो बहुत सारी चीज़ें अच्छी अच्छी सीखने वाले हैं। यहाँ पे हम लोग सर्ड्स, पावर्स एंड इंडिसेस के बारे में कंसेप्ट पढ़ेंगे, रैशनलाइजेशन वगैरह पढ़ेंगे, ठीक है, एक्सपोनेंट्स एंड पावर्स वगैरह जो भी आप सर्ड्स, इंडिसेस एंड पावर बोलते हो उन चीज़ों के बारे में हम लोग स्टडी करेंगे आने वाले लेक्चर्स में। और ये जो हमारा बेसिक पार्ट था नंबर सिस्टम का रिप्रेजेंटेशन के ऊपर, ये पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है। अब नेक्स्ट क्लास से जो चीज़ स्टार्ट होगा बहुत अच्छा और इम्पोर्टेंट चीज़ होगा, वहाँ पे मज़ा आएगा पढ़ने में। ये सब चीज़ तो एक जनरल चीज़ें थी, लेकिन वहाँ से आपको एग्जैक्टली नंबर सिस्टम का अच्छा अच्छा क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा, बहुत बेहतरीन बेहतरीन लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। तो बच्चों वीडियो पसंद आता है तो ज़रूर वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को जितना हो सके शेयर करें और नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं फिर से एक नए चीज़ों के साथ। और आप इन चीज़ों से रिलेटेड क्वेश्चंस जो भी एन सी ई आर टी वगैरह में आप ज़रूर बना लें, ठीक है। तब तक के लिए bye bye, take care and have a nice day.